जानी मानी जोतिशाचारी है डॉक्टर शिल्पी धर के पास जो पहले भी काफी भविश्वाने कर चुकी हैं और उनसे जानेंगे के आखिर अब आगे क्या दोजार चौविस की गणना क्या कहती है बहुत बहुत स्वागत है आपका नमस्कार नमस्कार आप पूरा मैंने देखा कि अपने जोतिशाचारे को जो होता है न के पूरा महौल बना के आपने काफी भविश्वाने किया है शिल्पी जी और अब फाइनली देखिए एंडिये के पास नंबर्स भी हैं लेकिन सवाल आ रहे है नितिश और और बीजेपी की सत्ता में आने के पूरे पूरे चंसे हैं और नरंदर मोधी जी ही प्रदान मंतरी बनेंगे परंतु बिग क्वेश्चिन मार्क इस तिल वेन जैसे कि मैंने पिछली बार भी न्यूज एटीन पर कहा था तीन साल केवल और केवल तीन साल है नरंदर मोधी ज जाएंगे यानि के 25 26 27 इतना ही वक्त नरंदर मोधी जी के पूरे तो यह आपने कहा किसे केवल तीन साल हैं और जोतिश बड़े उसके साथ कहते हैं तो फिर बनेगा कौन हमारे पास जो जो ऑप्शिन्स हैं अमिज जी की ऑप्शिन्स हैं अमिज शा जी हैं अपने पास योगी जी हैं और नितिन जी हैं है ना इन में से अब देखना यह है कि कौन बनेगा किस के प्रबल चांसिस हैं वो हम चेक कर सकते हैं तो आप जरब चेक करके बताएं जरूर किस-किस के चांसीज हैं, तो लीजी एक और भविशवानी हो गई है, कि बनेंगे प्रधानमंतरी बनने जा रहे हैं, लेकिन तीन साल बाद बदलाव होगा, कौन होगे, नितिनगर्ड करी होगे, अमित्शा, योगी होगे, या और जो हैं, वो एरीज मेश राशी से हैं, नाम के अनुसार, उनका भी स्वामी है मंगल, तो दोनों जो हैं, बड़े एनरजेटिक लीडर्स साबित होगे, करी टकर, तीन साल बाद होगी, अमित्शा जी और नितिन जी की, ये दोनों करी टकर में आएंगे, और दोनों में से, क और क्योंकि देखे, समर्थन तो आप नितिश कुमार भी दे रहे हैं, चंदर बाबु नाइडू भी दे रहे हैं, तो अगर आप कहती हैं कि ये ही बीजेपी के अंदर से होगे, तो क्योंकि बीजेपी सिंगर लार्जेस पार्टी है, तो क्या बहर का भी को हो सकता है, प्रवती के इंसान है वो, मैं इतना जरूर कहना चाहूंगी कि तीन साल बाद, जो चंदर बाबु नाइडू जी है, इनकी जिन्दगी में कुछ बहुत ही अच्छा होगा, कोई अच्छी पूजिशन इन्हें मिल सकती है, मैं ये नहीं कहती प्रदान मंत्री बनेंगे, सरफ तीन साल का है, इसके बाद दिक्कते आने शुरू हो जाएगी, क्या दिक्कते हैं ये कि पार्टी के अंदर कुछ होगा, या वो खुद छोड़ देंगे, विदिन पार्टी कुछ नो कुछ हो जाएगा, और सिच्वेशन बहुत डामा डोल हो जाएगी, लेकिन अमिश साल भी अच्छा है इनके लिए, और जो आने वाले तीन साल है, वो और भी अच्छ है, मतब इस साल के कंपेर, जो तीन साल बाद की सिच्वेशन होगी, वो योगी जी के लिए अच्छी होगी, या उनका असर पड़ेगा उनके नहीं पड़ेगा, ये हमें इस टाइम जो द उन पे जो एट मतब तो हैस परसन कुछ एफेक्ट नहीं होगा योगी जी को योगी जी और आगे बढ़ेंगे यूपी पे जरूर जो इस टाइम आया है कॉंग्रिस का जादा आया है लेकिन योगी हारेंगे नहीं आगे आने वाले कल में उनका और उद्धार होगा मतब प्रजा की जीत हुई है इस टीमक्रिस की जीत हुई है इसा कोई जो नहीं होता हैv एक तरिके से न्यूट्रल चुनाव हो रहा है, डिक्टेटर्षिप कहीं नहीं है अभी तक कुछ लोग कहते तो dictatorship है अगर dictatorship होती तो ऐसा होता ही नहीं, result ऐसा आता ही नहीं, that means democracy की जीत हुई है, प्रजा की जीत हुई है, जहां सवाल रहा astrologers का देखिये बविश्यवानी जो है speculative काम में बविश्यवानी का इतना रोल नहीं होता, है ना, यह speculative है, politics is speculative है ना, film industry speculative, जहां आंकड़े उपर नीचे पल-पल होते हैं, क्योंकि यह राहू से governed है, राहू अपने आप में astrologers के भी उपर माना जाता है, क्योंकि वो ब्रहम का प्रतीक है, देवताओं को भी वो ब्रहमित कर गया, तो astrologers देवताओं के आगे तो क्या ही है, है ना, तो यह राहू स गवरंड है सारी चीज, पॉलिटीक्स हो, या फिर फिल्म इंडस्ट्री हो, यह राहू गवरंड है, तो नाम राशी से भी आप यह तो टेरो काड के आपने काड़ देखें, नाम राशी से अगर बात करें, तो नरेंदर मोदी का आप बार बार जिकर करें, तीन साल बाद बदलाव होगा यह उनकी टेरो कार्ट रीडिंग से देखा या नाम राशी से देखा ग्रह क्या है यह बैसिकली एक हो गया टेरो कार्ट एक हो ग्रह राशी होगी एस्ट्रॉलोजी होगी अंकशास्त्र कई बाते कई भविश्यवानिया नहीं कह सकते हम बड़ कई चीजें ऐ यह जैसी होती है झो शक्तियों के दैवारा भी कही जाती है और जो इन चीजों के भी ऊपर होती तो जो राज्योग की में बार बार जिक्र कर रहling हूं niż उनका क्या ग्रैदिशा कहती है? उनके टेरोकार क्या कहती है? बहुत कम है 2027 में, नीजी तोड़ पर बगवत मान जी बहुत अच्छे इंसान है, कॉमेडियन है जैसे युकरीन के प्रेजडेंट है, और अनिस्ली काम करते हैं, दिल से बहुत अच्छे हैं, कॉमेडियन्स कभी किसी का बुरा नहीं चाह सकते हैं, लेकिन पॉलिटिक्स है, राजनीती है, यहां किसी भी टाइम कुछ भी हो सकता है, है ना, और 2027 जो है राहू का वर्ष है, पल्टी खाएगा, जो अब है वो तब नहीं होगा, मतलब situation बदलेगा, बदलाव होगा, अच्छा यह हो गया पंजाब की बात, देश का क्या रहेगा इस कारेकाल में, तीन और ओर ओर इंडिया के लिए क्या रहेगा? में है ना, अपना एस्ट्रोनोट जो उपर जाते हैं अंतरिक्ष में, इस पे जो रिसर्च होगी और नए-ने साइंटिस उबर के आएंगे, जो आने वाले सालों साल में नाम कमाएंगे, उसकी खोज और उसकी रिसर्च दो हजार पच्छ में शुरू हो जाएगी, और दो ह जंकट का बादल दो हजार सताइस में आ सकता है, जब राहू प्रबल होगा, अगला साल बहुत शुब है बारत के लिए, बहुत जादा शुब है एक लास सवाल अशिल्पी जी, अब सवाल ये है कि राजनीती 2024 में पता लग गया कि कौन कहां पे खड़ा है, राहूल गांधी, कब प्रधान मंत्री बनेगी, ये सवाल सब के जहन में है जी, राहूल गांधी जी का जो समय है, आने वाले कल में अच्छा होगा, परंतु चाहे प्रधान मंत्री आने वाले वक्त में कोई भी बने, जो कुर्बानिया आजादी के वक्त, भगत सिंग जी ने, या उन लोगों ने दी, जन्होंने जान की कुर्बानिया दी, उनकी ज तो इस टाइम पे जो तीन साल आने वाले हैं, इसमें तो राहूल गांधी जी का चांस नहीं है, जो आने वाला वक्त है, उसमें राहूल गांधी जी के सितारे तभी प्रबल होंगे, अगर वो और प्रियंका गांधी दोनो एक टाइम पे MP बनेंगे पहले तो, जब दोनो प्रियंका गांधी के ग्रह अपने भाई के लिए बहुत शुब है, लेकिन शुब वैसे नहीं है रोजमरा की जिन्दगी में, शुब मतलब अगर दोनों एक टाइम पे MP पहले बनेंगे, तो जाके ग्रह चाल काम करेगी और आने वाला वक्त राहूल गांधी का होगा, खत्रे का समय है, खत्रे का समय है, तो राजनीतिक उतल पुथल देश में अभी नहीं होने वाली हिसाप से आप कहे रहे हैं, तीन साल तक, उतल पुथल इसी साल होगी, जो धिशाल हो. से और फिलाल जो तीन साल है वो नरेंदर मोदी जी राजयोग इंजॉय करेंगे उसके बाद उतल पुतल होगी बहुत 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 शुक्रिया शुक्रिया